तो नमस्कार दोस्तों, और मैं अजीत सिंह स्वागत करता हूं आप सभी का, सभी मेरे साथियों का और भावी शिक्षक और शिक्षिकाओं का आपके अपने ही यूट्यूब चैनल BEd EXAM पर। तो उम्मीद करता हूं दोस्त आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। सो दोस्तों वीडियो को फटाफट स्टार्ट कर लेते हैं, और उससे पहले बस वो छोटी सी रिक्वेस्ट जो हर बार मैं आपसे करता हूं कि अगर आपको इसी तरह के वीडियोस चाहिए हों या आप अभी वीर बहादुर सिंह पूर्वांचल यूनिवर्सिटी से जुड़े हैं या किसी भी यूनिवर्सिटी से जुड़े हैं जहां बीएड का आपका पाठ्यक्रम समान ही है, तो आप अगर उसकी तैयारी से जुड़े हैं तो उससे रिलेटेड आपको वीडियोस, नोट्स और साथ ही साथ जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आप सजेस्ट करते हो और मैं आंसर करता हूं, इस तरह की अगर वीडियोस लगातार चाहिए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें, और कभी अगर मेरा प्रयास अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कर दिया करें। तो आइए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। ये क्वेश्चन जो मैंने आपके लिए आज चुना है ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, साथ ही साथ ये क्वेश्चन आपका दो पार्ट में रहेगा, तो ये मैं आपको पहले बता देता हूँ क्योंकि अगले पार्ट में हम फिर इसके टाइप्स के बारे में बात करेंगे। तो ये क्वेश्चन कंटिन्यू होगा आपका नेक्स्ट पार्ट में भी। यहाँ पर हम लोग डिस्कस करेंगे, ये क्वेश्चन है आपका Assessment for Learning से। तो यहाँ पर हम ये देखेंगे कि validity क्या है। आपका ये प्रश्न पूछा गया है और ये प्रश्न आपका जो है आपके आठ नंबर के हिसाब से भी बहुत ही अच्छा प्रश्न है, साथ ही साथ ये आपका पंद्रह नंबर के हिसाब से भी बहुत ही अच्छा प्रश्न है। तो अगर ये क्वेश्चन सिर्फ इतना पूछ ले आपसे Define Validity, तो ये दो नंबर का भी प्रश्न बन सकता है। तो आप देख रहे हैं इसी क्वेश्चन को आपके किसी भी सेक्शन में पूछा जा सकता है। तो ये प्रश्न हमें जरूर तैयार कर लेना चाहिए, मतलब ये टॉपिक हमें समझ लेना चाहिए। तो क्वेश्चन है आपका कि what do you mean by validity, what are its various types. तो मैं टाइप्स भी बता दूंगा लेकिन उनको एक्सप्लेन अगले वीडियो में करूंगा। तो validity मतलब होता है वैधता। अब ये शब्द आपने कई बार सुना होगा, जैसे कि आपका रिचार्ज का प्लान होता है, आप किसी भी ऑपरेटर जियो का, एयरटेल का, वीआई का, किसी का भी आप परचेज करते हैं तो उसका एक प्लान होता है जो अट्ठाईस दिनों के लिए, छप्पन डेज़ के लिए, चौरासी दिनों के लिए, मतलब लॉन्ग टर्म जैसा भी हो, वो एक वैलिड होता है, वो validity होती है। तो ये वैलिड शब्द, वैध शब्द जो है आप कई बार कहीं ना कहीं सुनते ही रहते हैं। तो उम्मीद करता हूँ ये शब्द आपके लिए नया नहीं है। हाँ, इसकी एग्जैक्ट मीनिंग को हम लोग समझते हैं। तो जब आपसे कोई पूछे, एक शिक्षक के रूप में आपसे भी कोई पूछ सकता है, तो आपको क्या बताना है, आप ऐसा समझिएगा, किसी यंत्र के मान लीजिए, अब validity किसके बारे में बात करें हम, या तो किसी प्रक्रिया के बारे में बात कर रहे हैं, या फिर कोई टेस्ट हो रहा है, या फिर कोई हमारे पास मशीन है, या फिर हमारे पास कोई यंत्र है। तो इन सारी चीज़ों को हम वैलिड कब कहेंगे? मतलब मान लीजिए आपके पास एक मशीन है जो किसी चीज़ को वजन करने के लिए बनी है, तो उस मशीन को आप वैलिड कब कहेंगे? या फिर आप मान लीजिए कोई एग्जामिनेशन लेते हैं, अब आप उस एग्ज़ाम को, उसके परिणामों को वैलिड कब कहेंगे? इसी तरह से जैसे आपका रिचार्ज प्लान है, वो जब आप परचेज करते हैं उसको आप वैलिड कब कहेंगे? इस तरह की चीज़ें होंगी, तो इसको हम समझने का प्रयास करेंगे। देखिए दोस्तों, अगर साधारण शब्दों में बात करूं, अभी हम इसको डिटेल में पढ़ेंगे भी, अगर साधारण शब्दों में हम बात करें तो वैधता या validity का मतलब ये होता है कि हम जिसके बारे में बात करें, जिसकी validity के बारे में बात करें, तो वो चीज़, मान लीजिए अगर वो यंत्र है जैसे कि थर्मामीटर है, या हमारा मापने, वजन नापने के लिए कोई तराजू है, या फिर लंबाई नापने के लिए टेप है, या फिर आप कुछ भी ऐसा ले लें, या कोई एग्जामिनेशन है, मान लीजिए जैसे आपके बोर्ड के एग्जाम होते हैं, जैसे आपके बीएड का एग्जाम होता है, एंट्रेंस एग्जाम होता है, आईबीपीएस का एग्जाम होता है, आईएएस पीसीएस का एग्जाम होता है, तो आप कैसे कह सकते हैं कि ये जो एग्ज़ाम हो रहे हैं वो वैलिड हैं, ये सही में आईएएस, पीसीएस या बैंक पीओ के लिए जो सही में क्वालिटी चाहिए वैसे ही एग्ज़ाम, वैसे ही कैंडिडेट्स का सिलेक्शन करने में योग्य है या सक्षम है ये टेस्ट या ये एंट्रेंस एग्जाम। या फिर आप कैसे कह सकते हैं कि ये जो तराजू है ये वैलिड है, या फिर आप कैसे कह सकते हैं कि ये जो घड़ी है ये वैलिड समय बता रही है, या फिर आप कैसे कह सकते हैं कि आपका जो रिचार्ज प्लान है वो अभी वैलिड है। आप कैसे कह सकते हैं कि मेरा प्लान अभी वैलिड है? तो ये सारे क्वेश्चन को आपको समझना, इसका जवाब भी आपके पास है, आप खुद सोचिए इनका जवाब आपके पास है कि नहीं है। देखिए आप एक एक करके समझते हैं। जब आप बोलते हैं कि आपका रिचार्ज प्लान वैलिड है, तो वैलिड होने का मतलब क्या होता है? अगर रिचार्ज प्लान को आपको आपने खरीदते वक्त उसके टर्म्स एंड कंडीशन को समझा होगा, तो मान लीजिए उसमें बोला गया होगा कि इस प्लान को अगर आप खरीदते हैं तो ये 28 दिन के लिए आपका वैलिड होगा। 28 दिन तक आप किसी को भी फ्री कॉल कर सकते हैं, आपको 100 एसएमएस फ्री है। इसके अलावा आपका जो है किसी अदर ऑपरेटर पे कॉल करते हैं तो मान लीजिए एक पैसा दो पैसा जो भी होगा वो लग रहा है। अगर 28 दिनों तक यही सुविधाएं आपका ऑपरेटर आपको देता है इस पैक को खरीदने के बाद, तो आप क्या कहते हैं, आपका प्लान वैलिड है। मतलब जिस सुविधा के लिए, जिस सर्विस के लिए आपने उस चीज़ को खरीदा था, अगर वो उसको पूरी हद तक देता है, पूरी हद तक उन सर्विसेज को आपको देता है, तो आप बोल सकते हैं कि वो प्लान वैलिड है। इसी तरह से आप आइए तराजू के बारे में बात करते हैं। आपने एक तराजू लिया है, ठीक है, जब आप एक किलो का वजन करते हैं, ठीक है, आप एक किलो वजन करते हैं और वो एक किलो शो कर रहा है। अब अगर कोई व्यक्ति कहीं दूसरी जगह से कोई सामान लेकर आया है और वो भी बोलता है कि एक किलो है, ठीक है, और वो आपकी तराजू पर लाता है और आपका तराजू उसको भी एक किलो करता है तो आप बोलते हैं कि भाई जो आपका तराजू है मतलब ठीक है, लेकिन आप अभी इसको वैलिड नहीं बोल सकते। अब आइए समझते हैं, आपने क्या किया, सोमवार को एक किलो के पाँच पैकेट बनाए, ठीक है, और फिर आप क्या कर रहे हैं, मंगलवार को आप चाहते हैं कि जो एक किलो के पैकेट थे कहीं उसमें से किसी ने कोई सामान तो नहीं निकाला, और किसी ने कोई सामान नहीं निकाला। अब जब वापस आप उसको वजन करते हैं तो आप देखते हैं कि कुछ पैकेट्स का वजन जो है एक किलो से कम शो कर रहा है। फिर अगले दिन यानी बुधवार को भी जब आप करते हैं तो देखते हैं वो ठीक शो कर रहा है। फिर अगले दिन आप चेक करते हैं फिर ठीक कर रहा है। फिर किसी दिन चेक करते हैं, यानी कि संडे तक में कई बार वो गलत शो कर रहा है, कई बार वो सही शो कर रहा है। तो जब इस तरह से थोड़ा अंतर आने लगे तो आप देखिए कि किस हद तक, अगर मान लीजिए दो ग्राम तीन ग्राम तक का अंतर आ रहा है तो आप बोल सकते हैं कि आपका बाट वैलिड है, ठीक है। लेकिन मान लीजिए किसी दिन एक किलो का सामान है और किसी दिन वो आपका 900 ग्राम शो कर रहा है, 100 ग्राम कम, यानी आप समझिए 10% कम, या फिर किसी दिन वो आपका एक किलो 50 ग्राम शो करने लगे, ज़्यादा शो करने लगे, तो भी मामला गड़बड़ है। तो ऐसी स्थिति में आप देख रहे हैं कि ये जो आपका तराजू है वो उतना वैलिड नहीं है, ये एक किलो को मापने के लिए बना है लेकिन वो सही से माप नहीं रहा। तो आप ये नहीं कह सकते कि ये पूरी तरह से वैलिड है, आपका यंत्र जो पूरी तरह से वैलिड है। तो वैलिड होने का मतलब ये होता है कि जिस उद्देश्य से वो यंत्र, वो आपका औजार, वो मशीन, जिस उद्देश्य के लिए, अब इसी तरह से एग्जामिनेशन की बात कर लेते हैं। एग्जामिनेशन में अगर, अगर मान लीजिए आपने टेस्ट दिया और उस टेस्ट को पास करने के बाद जो लोग क्वालिफाई करते हैं, अब वो लोग जब आगे चल के सर्विसेज देते हैं या उनका जो पर्सनालिटी टेस्ट होता है या जो भी चीज़ें होता है उसमें भी पाया जाता है कि ये लोग काफ़ी योग्य हैं, तो फिर क्या निष्कर्ष निकलता है? ये निष्कर्ष निकलता है कि जिस एग्ज़ाम को देकर, जिस प्री एग्ज़ाम को, जिस मेन एग्ज़ाम को देकर ये लोग पास हुए हैं वो वैलिड एग्ज़ाम है, क्योंकि इसमें जब 250 लोगों ने एग्ज़ाम को पास किया उसमें से ज़्यादातर लोग जो है योग्य है। उनकी पर्सनालिटी को देखकर, उनके अंकों को देखकर यह पता चलता है, उनके आगे 2-4 साल की सर्विस को देखकर ये बताया जा सकता है कि जो एग्ज़ाम ये लोग पास करके आ रहे हैं या जो एग्ज़ाम पास करके और लोग आए हैं वो वैलिड है, क्योंकि वो योग्य लोगों को छांटने में, योग्य लोगों को क्लियर करने, योग्य लोगों को ढूंढने में मदद कर रहा है। तो ऐसा एग्ज़ाम जो लोगों की योग्यताओं को काफ़ी हद तक अच्छे लोगों की योग्यता, ऐसे लोगों को छांटने में हमें मदद कर रहा है जो कि I S P C S बनने योग्य हैं, तो हम कह सकते हैं कि वो एग्ज़ाम क्या है आपका, वैलिड है। तो ये तो एक साधारण बात हुई। अगर परिभाषा रूप में हम लोग बात करें तो हम कह सकते हैं कि द डिग्री टू विच, यानी कि वह सीमा, मतलब वो अधिकतम सीमा जिस हद तक कोई यंत्र, कोई मशीन, कोई परीक्षा, कोई परीक्षण, कोई सर्वे आपका ये बताता है, यानी कि वही रिजल्ट देता है जिसके लिए हम उससे उम्मीद करते हैं या जिसके लिए वो बना है, तो हम कहते हैं उसे वैलिड। तो मान लीजिए, जैसे कि अभी हम आपको समझाएंगे, यहाँ पे पहले थोड़ा सा बैकग्राउंड लेते हैं। सो validity वर्ड क्या है आपका, इसको समझेंगे। यहाँ से कुछ शब्द जो है आपको एग्जाम के हिसाब से याद होने चाहिए, जिसके इर्द गिर्द आप जो है बना सकते हैं अपने आंसर को। सो देखिए, वैलिड शब्द जो है आपका लैटिन वर्ड के वैलिडस से लिया गया। किससे लिया गया है? वैलिडस शब्द से लिया गया है। तो ये कहाँ से लिया गया है? लैटिन। लैटिन भाषा आप सबको पता ही है, ज़्यादातर साइंटिफिक लैंग्वेज जो भी चीज़ें हम लोग पढ़ रहे हैं वो लैटिन भाषा में ही है। तो लैटिन वर्ड के वैलिडस शब्द से वैलिड वर्ड निकला है, वैध शब्द की आ, मतलब खोज हुई या आप बोल सकते हैं वैध शब्द आया है। अब देखिए, the validity of a measurement tool, मतलब किसी भी मापक यंत्र या किसी टेस्ट के, किसी परीक्षा का जो validity होता है वो क्या होता है। For example a test in education is considered to be the degree to which the tool measures what it claims to measure. मतलब किस हद तक वो यंत्र उस चीज को माप सकता है जिसके लिए उसको बनाया गया, मतलब कितनी सटीकता से उसको माप सकता है। यहाँ पे सटीकता वर्ड भी ऐड करना पड़ेगा, तो validity के साथ में सटीकता वर्ड हमेशा ऐड करना चाहिए और इसको समझेंगे। तो जिस चीज़ के लिए बना है, मतलब कि मान लीजिए आप क्या करना चाह रहे थे, अगर एक टेस्ट बना है, टेस्ट में टेस्ट का उद्देश्य ये था, मतलब आप समझिएगा कि उसका उद्देश्य क्या है, किसके लिए बना, उसको क्या मेजर करना था, टेस्ट को मेजर करना था, ऐसे लोगों को छांटना। टेस्ट का उद्देश्य था कि इस टेस्ट में वही लोग पास होंगे जिनकी मैथमेटिक्स अच्छी होगी, जिनकी रीजनिंग अच्छी होगी, जिनका एप्टीट्यूड अच्छा होगा और जिनकी कम्युनिकेशन या रीजनिंग स्किल के अलावा जिनके पर्सनालिटी टेस्ट भी, मतलब जिनकी पर्सनालिटी भी अच्छी होगी, जिनका कि आ, मतलब कि आप समझ सकते हैं, इसको हम लोग बोल सकते हैं कि समस्याओं से जूझने की समस्या, समस्याओं को समाधान करने का जो स्किल होता है वो आम लोगों से काफ़ी बेहतर हो। ये I S P C S के हिसाब से मैं बात कर रहा हूँ। तो आप जब देखते हैं I S P C S के एग्जाम्स होते हैं उसको इसी स्तर का बनाया जाता है कि हर आदमी इसको पास नहीं कर सकता, लेकिन जब वो पास हो जाता है तो हम कह सकते हैं कि इसी के लिए तो बना था कि ऐसे ढाई सौ लोग निकाले जाएं, ऐसे पाँच सौ लोग निकाले जाएं जो कि इन सारे गुणों में पारंगत हों, सारे गुणों में सक्षम हों। तो जब वो टेस्ट आपको ये करने में सक्षम होता है, काफ़ी हद तक ऐसे लोग आपको निकाल के दे देता है, तो आप कहते हैं कि ये टेस्ट क्या है, वैलिड है। समझ गए आप? उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे उदाहरण को। इसी तरह से मान लीजिए आपका कोई थर्मामीटर, उसको तापमान मापने के लिए दिया, अगर वो हर दिन सही तापमान नाप कर आपको देता है, कभी कभार उसमें मिस्टेक हो जाती है, तो आप कह सकते हैं कि ये जो डिवाइस है, ये जो थर्मामीटर आपने बनाया है, ये वैलिड है। वैलिड क्यों है? क्योंकि हर दिन ये तकरीबन सही तापमान ही देता और हमने इसको इसी सही तापमान मापने के लिए ही बनाया। तो अगर वो वही चीज़ हर दिन कर रहा है मतलब वो ठीक है। कभी कभार थोड़ा बहुत हेर फेर हो सकता है, वो तकनीकी कारण हो सकते हैं, लेकिन अगर हर दिन तकरीबन तकरीबन सटीक उसका जो है आपका माप कर रहा है, वो आपको मेजर करके दे रहा है, तो मतलब ये कि वो सटीक है। तो इट इज़ द डिग्री, मतलब वो अधिकतम सीमा जिस हद तक वो चीज़ों को माप सकता है जिसके लिए उसको बनाया गया है, जिसको मापने के लिए उसको बनाया गया है, उसे हम बोलते हैं validity. उम्मीद करता हूँ समझ गए होंगे। दोबारा इसको अब नहीं करते, इसके थोड़ा आगे बढ़ते हैं। तो वैधता क्या बताती है? वैधता यानी कि validity tells us how accurately a method, मतलब कि कोई तरीका, कोई प्रक्रिया मेजर समथिंग, किसी चीज को किस हद तक मेजर कर रही है। जैसे कि हमने I S P C S के एग्जाम की बात करी, उसका जो प्री मेंस होता है या इंटरव्यू होता है। If a method measures what it claims to measure and a result closely corresponds to real world values. अब मान लीजिए जैसा कि मैंने बताया I S P C S के एग्जाम्पल को लेते हुए चलिए बड़ा अच्छा समझ में आएगा आपको। तो ये बोल रहा है कि यदि कोई विधि या परीक्षण के मापने के परिणाम वही माप दर्शाते हैं, मतलब उसका रिजल्ट वही चीज आता है, वही चीजों को वो शो करता है जिसको मापने के लिए वो बनी है या जिसको मापने का वो दावा करते हैं, यानी कि जिस चीज़ को ढूँढने का वो दावा करता है। अगर टेस्ट से हम मतलब ऐसे स्टूडेंट को फाइंड आउट करने की बात करते हैं जिनको के लिए वो बना है, अगर वो उनको ढूंढ पाता है और उसके परिणाम भी और जो रिजल्ट है, यानी कि जो जब हम कैंडिडेट को ढूंढते भी, जब I S P C S का एग्जाम हो जाता है, उससे जो कैंडिडेट सेलेक्ट होकर निकल के आते हैं वो सही में उसी तरह के होते हैं जिस गुणों को ढूँढने के लिए वो टेस्ट बनाए, जैसे कि मतलब पढ़ाई में भी अच्छे हों, उनका व्यक्तिगत कौशल भी अच्छा हो, इंटरडिसिप्लिनरी जो बोलते हैं स्किल वो अच्छे हों, वो पब्लिक डीलिंग में बहुत अच्छे हों, कम्युनिकेशन में अच्छे हों, अंडर प्रेशर काम करना जानते हो। अगर आप देखते हैं कि जब फाइनल सिलेक्शन होने के बाद जो लोग पास हुए हैं सही में इनके अंदर ये सारे कौशल हैं, तो आप कह सकते हैं कि भैया ये तो जिस तरह के लोग हम खोज रहे थे, जिन गुणों के वाले लोग खोज रहे थे, वो इस टेस्ट ने हमको दे दिए। तो हम क्या कह सकते हैं, क्योंकि ये रियल लाइफ की जो परिस्थितियां उसे मेल भी खा रही है, हमारे परीक्षण ने वैसे लोग ढूंढ के दे दिए, तो हम कहते हैं कि हमारा टेस्ट क्या है, वैलिड है। तो यहाँ पे समझिएगा, बहुत ही अच्छी बात यहाँ पे लिखी हुई है। सो validity रिसर्चर्स के लिए अगर हम बात करें तो validity हमको बताती है, validity is how researchers talk about the extent that result represents in reality. मतलब वैधता की अगर बात करें शोधकर्ताओं की शब्दों में, तो हम बता सकते हैं, शोधकर्ताओं के शब्दों में अगर बात करें तो ये बताता है कि किस हद तक वो वास्तविक रिजल्ट हम जैसा सोच रहे थे या वास्तव में दुनिया में जैसा होता है उससे मेल खाता है। अब जैसे मान लीजिए क्लोनिंग करते हैं हम लोग, अब क्लोन है, मान लीजिए एक, एक भेड़ का बना रहे हैं और वो आपका जो है बकरी जैसा दिखने लगे, तो वो इतना वैलिड नहीं। लेकिन हाँ, अगर क्लोन जो है भेड़ का बना रहे हैं, थोड़ा बहुत उन्नीस बीस हो, मान लीजिए भेड़ जो है आपकी उसकी लंबाई चौड़ाई हमको पता थी जिसकी हम लोग क्लोनिंग करें, उसमें अगर थोड़ा बहुत अंतर हो तो हम कह सकते हैं नहीं वैलिड है, क्योंकि थोड़ा बहुत अंतर तो चलता है। लेकिन बहुत ज़्यादा अंतर हो तो वो क्लोनिंग की प्रक्रिया यानी कि जो प्रोसेस होगा वो वैलिड नहीं कहलाएगा। तो रिसर्चर के शब्दों में अगर जो रियल लाइफ की बातें हैं, जो इस चीज़ को हम जानते हैं पहले से, अगर हमारे परिणाम जिस भी मेजरमेंट यंत्र की हम बात कर रहे हैं या जिस परीक्षा की बात कर रहे हैं, जिस भी चीज़ की बात कर रहे हैं हम लोग, अगर उसकी validity की बात करें और अगर उसके परिणाम जो वास्तविक डेटा है, जो वास्तविक परिणाम है, पहले से प्राप्त परिणाम, उनसे अगर मेल खाते हैं तो हम उसे वैलिड कह सकते हैं। जैसे कि एक एग्जांपल और ले लेता हूँ, आप एक अच्छा बैट्समैन या एक अच्छा बॉलर, क्रिकेट की बात करता हूँ, या खिलाड़ी किसको कहते हैं, जब हम देखते हैं कि वो खिलाड़ी बिल्कुल वैसा ही प्रदर्शन कर रहा है जैसा कि पहले कोई एक महान खिलाड़ी कह रहा था, तो हम बोलते हैं कि ये आगे चलकर एक अच्छा खिलाड़ी बनेगा। एक अच्छा बैट्समैन किसे कहते हैं? जो हर मैच में अच्छा प्रदर्शन करता है। आप उसे नहीं कहेंगे जो कभी अच्छा प्रदर्शन करता है, कभी नहीं करता या कभी करता ही नहीं है। तो उसके लिए हमारे पास में कुछ क्राइटेरिया बना होता है, उसके आधार पे भी हम लोग validity जांचते हैं। तो आप समझिएगा कि validity जांचने के बहुत सारे तरीके हैं और उसको तरीके जो है नीचे लिखे हुए। इन सारी चीज़ों को हम लोग डिटेल में देखेंगे। बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक है दोस्तों, और इसको हम लोग देखेंगे कि किस तरह से फेस validity है। अब चलिए मैं आपको बता ही देता हूँ। तो वैधता को जो है हम लोग कई प्रकार से माप, माप सकते हैं, यानी वैधता के कई प्रकार हैं जिसको कि हम लोग इस तरह से दिखा सकते हैं। ये देखिए आप यहाँ पे फेस validity, यहाँ पे देखिएगा face validity, content validity, construct validity, external, internal, माफ करिएगा internal external, statistical conclusion and criteria related validity. इसको और जैसे यहाँ पे है तो आप इसको जरूर देख लीजिएगा, बहुत ही मनोरंजक है, बहुत तरीका। आप देखिए जो कॉन्सेप्ट्स मैंने आप बताए इसी को ध्यान में रखिएगा, अगले वीडियो में हम बिल्कुल डिस्कस करते हैं फेस validity, बड़ा ही मजा आएगा आपको इसको डिस्कस करने में। क्वेश्चन को आप रियल लाइफ सिचुएशन से जोड़ के देखिए, आपके क्वेश्चन तैयार हो जाएंगे और ये क्वेश्चन अब आपको भूलेगा भी नहीं। तो कोशिश करिए कि एग्जैक्टली आप अपने रियल लाइफ से जोड़ के देखिए। validity आप समझ गए होंगे कि भाई जो यंत्र, जो मशीन, जो टेस्ट जिस उद्देश्य के लिए बना उसको किस हद तक पूरा करता है, किस हद तक उसके परिणाम जो है हमारी जो अपेक्षाएं हैं, जो हमारी एक्सपेक्टेशंस हैं उसको पूरा करती हैं, किस तरह से वो एक्यूरेट रिजल्ट हमको देता है, वही उसकी validity कहलाती है। आप चाहे जो भी एग्जाम्पल्स मैंने बताए, इसके अलावा जिससे भी आपको और समझ में आता हो वैसे एग्जाम्पल्स जरूर एग्जाम में रखें। सो, अगले वीडियो में हम लोग देखेंगे ये जो टाइप्स हैं इनको वापस से। तो अगला वीडियो बिल्कुल जब है हम लोग डालेंगे, और अगला वीडियो मैं तब डालूंगे जब कम से कम भैया थोड़ा लाइक और शेयर और कुछ कमेंट कर दो आप लोग इसके ऊपर, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार और धन्यवाद।